हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study paramedical में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग paramedical प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन का दोस्तों हम लोग तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का सात नंबर वीडियो है। इस तरह का छः वीडियो दोस्तों ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो अगर अभी तक आप उस सभी छः वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि आपके paramedical एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बता दें कि केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन का दोस्तों हमने पिछले क्लास में डिस्कशन किया था। तो आज दोस्तों अपना क्लास जो है इक्यावन नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। आज का जो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, पूछ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि कोयले में निम्नलिखित प्रकारों में से किस एक में शेष प्रकारों की अपेक्षा अधिक प्रतिशत अंश कार्बन होता है। मतलब ये जो चार प्रकार है कोयला का, इसमें से कौन जो है ऐसा प्रकार है जिसमें सबसे अधिक जो है कार्बन होता है। तो यहाँ पर इक्यावन का डी ऑप्शन होगा, यानी कि एंथ्रासाइट दोस्तों ऐसा कोयला है जिसमें दोस्तों सबसे अधिक मात्रा में क्या होती है, कार्बन होती है। मतलब ये दोस्तों जो आपका उष्मा है कम देती है और धुआं, कार्बन that means धुआं बहुत ही अधिक देती है, ये आप याद रखेंगे। बावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए आवश्यक है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा पौधा अपना भोजन बनाती है, तो उसके लिए कौन सा गैस आवश्यक है ये आपको बताना है। तो बावन का जो सही आंसर होगा वो बी होगा। आप सभी जानते हैं carbon dioxide, CO two gas जो है, जो पौधा है वो अपने भोजन बनाने के रूप में यूज करती है, मतलब प्रकाश संश्लेषण में यूज किया जाता है। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी वायु में है ना रखने पर दुधिया हो जाता है। चूने का जो पानी है जिस उसको जब हम दोस्तों हवा में रखते हैं तो दुधिया हो जाता है, किसके उपस्थिति के कारण ऐसा होता है। तो यहाँ पर आपका जो तिरपन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो ए होगा, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, क्योंकि दोस्तों चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड होता है। नेक्स्ट यहाँ जो आपका चौवन नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि विभिन्न प्रकार के कांच, बोला गया कि विभिन्न प्रकार के कांच निर्माण में प्रयुक्त होने वाला मुख्य घटक कौन सा है। कांच निर्माण में जो है कोई मुख्य घटक कौन सा यूज किया जाता है। तो चौवन का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है सो यानी कि सिलिका। किसका दोस्तों, सिलिका का प्रयोग किया जाता है। पचपन नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश रासायनिक है ना धूम कोहरे बनाने के समय, प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे बनाने के समय निम्न में से कौन सा एक गैस है ना उत्पन्न होता है, कौन सा एक गैस उत्पन्न हो जाता है उस टाइम पर, ये आपको बताना है। तो पचपन का बी ऑप्शन आपका सही होगा, यानी कि नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है वहाँ पर उत्पन्न होता है। जब आप क्या करते हैं, धूम कोहरे बनाने के समय ये दोस्तों उत्पन्न होता है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि घरेलू प्रशीतित्र, घरेलू प्रशीतित्र का मतलब है घर में जो आप रखते हैं, जैसे आपका एसी है, फ्रिज है, ये सभी घरेलू प्रशीतित्र कहलाता है। में सामान्यतः कौन सा प्रतिशित प्रशीतक प्रयोग में लाते हैं, कौन से प्रशीतक का प्रयोग किया जाता है घरेलू जो भी प्रशीतक है, प्रशीतित्र है उसमें? तो छप्पन का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि अमोनिया का। किसका दोस्तों? अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। संतावन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुचुंबकीय है, कौन जो है अनुचुंबकीय है ये आपको बताना है। तो संतावन का जो सी ऑप्शन है आपका सही होगा, यानी कि ऑक्सीजन। क्या दोस्तों? ऑक्सीजन जो है वो अनुचुंबकीय होता है, ये आप याद रखेंगे। अंठावन नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस है ना पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन में से गुजारने पर है ना बादामी घोल बनाती हैं। कौन ऐसा गैस है जिसको दोस्तों पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन से जब गुजारते हैं तो उसका कलर बादामी हो जाता है, बादामी जो जैसा बादाम का कलर होता है वैसा हो जाता है। तो अंठावन का ए ऑप्शन आपका सही होगा, यानी कि ऑक्सीजन। कौन सा दोस्तों? ऑक्सीजन यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। उनसठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती हैं? तो पराबैंगनी किरणों का दोस्तों ओजोन गैस जो है अवशोषण करती है। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो ए हो जाएगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि ओजोन गैस जो है क्या करती है, वायुमंडल में जो पराबैंगनी किरण आती है सूरज से उसको दोस्तों ये शोषित कर लेती हैं। और आपको बता दें कि ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है वो दोस्तों ओ थ्री होता है। क्या होता है? ओ थ्री होता है। और ओजोन के बारे में आपको बता दें कि ओजोन गैस जो है ओजोन मंडल में पाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो साठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। पीतल को जब आप क्या करते हैं, हवा में रख देते हैं तो उसका रंग जो है फीका हो जाता है, किसके कारण? तो साठ का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण ऐसा दोस्तों हो जाता है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि ज्वालामुखी पर्वतों में, ज्वालामुखी पर्वतों से निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? जो भी ज्वालामुखी पर्वत हैं उससे कौन सा गैस निकलती है? तो इकसठ का डी ऑप्शन से होगा, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस दोस्तों ज्वालामुखी पर्वत से निकलती है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका बासठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि रसायन उद्योगों में कौन सा तेजाब यानी कि कौन सा एसिड मूल रसायन माना जाता है। जितने भी दोस्तों रसायन उद्योग हैं सब में मूल एसिड यानी कि कौन सा जो मूल तेजाब के रूप में आ, कौन मूल रसायन के रूप में कौन सा तेजाब माना जाता है? तो बासठ का जो सही आंसर होगा सी होगा, यानी कि H two S O four. Next यहाँ पर चौंस तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि समुद्री शैवाल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मिलता है?
समुद्र में दोस्तों जो शैवाल पाया जाता है उसमें कौन सा तत्व पाया जाता है? तो तिरसठ का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है, तिरसठ का बी ऑप्शन सही होगा, यानी कि आयोडीन पाया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ध्यान से वीडियो को देखिए ताकि सारा क्वेश्चन आपको समझ में आ सके। अगला क्वेश्चन है चौंसठ नंबर, गोताखोरों के है ना प्रयोग में, गोताखोरों के प्रयोग में आने वाले गैस है ना सिलेंडरों में ऑक्सीजन को लघुकृत करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? लघुकृत करने का मतलब है गोताखोर जो होता है इसके छोटे से सिलेंडर में दोस्तों आपको बता दें कि अधिक मात्रा में ऑक्सीजन भर करके दिया जाता है। तो छोटे से सिलेंडर में अधिक मात्रा में ऑक्सीजन भरने के लिए किस जो है किसका प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तो चौंसठ का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा हीलियम। कौन सा दोस्तों? हीलियम का दोस्तों यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से किस एक को है ना स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं, स्ट्रेंजर गैस किसे कहा जाता है? तो पैंसठ का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, यानी कि दोस्तों जिनॉन को, जिनॉन को हम लोग जो है स्ट्रेंजर गैस के नाम से भी जानते हैं। छियासठ नंबर क्वेश्चन है कि वनस्पति तेल से डालडा या वनस्पति घी बनाने में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया इस्तेमाल की जाती है? जितने भी वनस्पति तेल हैं उससे डालडा या नहीं तो घी बनाने के लिए कौन सा जो है आपका प्रक्रिया इस्तेमाल में लाया जाता है? तो छियासठ का यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही होगा, यानी कि हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोजनीकरण का प्रयोग करते हैं। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाती है? न्यूनतम तापमान पर जो है कौन सी गैस है जो द्रव में बदलती है? तो सड़सठ का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है, सड़सठ का ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा हाइड्रोजन। कौन सा दोस्तों? हाइड्रोजन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो आपका अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन में, बोला गया आपको कि सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत में पाया जाता है? आपको पता होना चाहिए कि सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन पाया जाता है और दूसरा कौन सा तत्व और भी बहुत ही अधिक मात्रा में कौन पाया जाता है? तो अड़सठ का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, यानी कि हीलियम। कौन दोस्तों? हीलियम भी पाया जाता है सूर्य के सतह पर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक अतिशीतित द्रव है? अतिशीतित द्रव जो है कौन है? तो उनहत्तर का यहाँ पर जो आपका डी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि कांच। क्या दोस्तों? कांच। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो आपका सत्तर नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन के द्वारा आपसे जो है पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक यहाँ पर बोला गया कि निम्नलिखित में से कौन सा है ना सार्वजनिक तापन, सार्वजनिक होना चाहिए, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक आप समझ सकते हैं कि सार्वजनिक तापन यानी कि ग्लोबल वार्मिंग वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। कौन ऐसी चीज़ है जो ग्लोबिन ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? तो सत्तर का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा डी होगा, यानी कि उपयुक्त सभी, क्योंकि आपको बता दें कि मीथेन हो या फिर ये दोस्तों आपका भी मीथेन ही है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी होता है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि प्रदूषण युक्त वायुमंडल को निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? जो प्रदूषण से भरा हुआ वायुमंडल है उसको स्वच्छ करने के लिए किसका उपयोग होता है? तो इकहत्तर का ए ऑप्शन हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन अगर आएगी, ऑक्सीजन का मात्रा बढ़ा दिया जाए तो प्रदूषण क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, आप सबको पता होगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली सभी वनस्पतियां समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी होगी? इतना सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी जानते होंगे कि अगर सभी पेड़ को काट दिया जाए तो किसका कमी होगा, ऑक्सीजन का कमी हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन आपका जो है बिल्कुल ही जो है सही होगा, यानी कि ऑक्सीजन का क्या होगा, कमी हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन जो है यहाँ आपसे पूछ रही, जैसा कि आप देख सकते हैं कि पेट्रोल को स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए, पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसे इस्तेमाल किया जाता है? तो तिहत्तर का जो आपका सही आंसर होगा सी होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि ड्राई मेथिल सीसा का, किसका दोस्तों, ड्राई मेथिल सीसा का प्रयोग उसमें किया जाता है, सीसा का प्रयोग उसमें किया जाता है, ड्राई मेथिल सीसा, ये भी याद रखेंगे। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि व्यापारिक वैसलीन, व्यापारिक वैसलीन आप जानते होंगे, वैसलीन किससे निकाला जाता है? जो वैसलीन आप यूज करते हैं वो किससे निकाला जाता है? तो चौहत्तर का जो आपका डी ऑप्शन है यानी कि दोस्तों पेट्रोलियम से, किससे दोस्तों, पेट्रोलियम से निकाला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा एलपीजी का मुख्य घटक है? एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो आप अपने घरों में भोजन बनाने के लिए प्रयोग करते हैं उसमें से उसका मुख्य घटक कौन सा है? तो पचहत्तर का डी ऑप्शन सही होगा, यानी कि ब्यूटेन। कौन दोस्तों, ब्यूटेन जो है उसका क्या है, मुख्य घटक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा।